बारिश का मौसम दूसरे सभी पौधों के साथ साथ एक जो और पौधे का हैवी फ्लावरिंग या ग्रोइंग सीजन रहता है वो रहता है portulaca का। ये जो आप देख रहे हैं ये मेरा portulaca का पौधा है। Portulaca में दो तरह की कॉमन जो वैरायटीज़ रहती हैं। एक तो देखिए इसकी ये जो आप देख रहे हैं ये देसी वाली वैरायटी है, इसको देसी या इंडियन नेटिव वैरायटी बोलते हैं। दूसरा इसकी हाइब्रिड वैरायटी रहती है। हाइब्रिड में बहुत से जो कलर ऑप्शंस हैं वो भी अवेलेबल रहते हैं। ये देखिए ये मेरे रेन लिली के पौधे के बेस के अंदर आप इसके हाइब्रिड फ्लावर जो हैं वो नोटिस करेंगे। इस तरह से देखिए इसके मिक्स कलर में जो ये ऑरेंज कलर है, वाइट कलर है, इस तरह से इसमें येलो, रेड, पीच बहुत से जो कलर्स हैं वो हाइब्रिड वैरायटी में अवेलेबल रहते हैं। तो दोनों पौधों को कटिंग से हालांकि ग्रो करना बहुत ज़्यादा आसान रहता है। इसी portulaca से मिलती जुलती एक जो और वैरायटी रहती है वो इस तरह से पर्सलेन की रहती है। पर्सलेन में भी बहुत से जो कलर ऑप्शंस हैं वो अवेलेबल रहते हैं। इन सभी पौधों को कॉमन दो तरह से ग्रो किया जाता है। एक तो देखिए इनकी कटिंग से और दूसरा इनके सीड से। कटिंग आप इन पौधों की छोटी से बड़ी कटिंग किसी भी साइज को जो कटिंग रहती है उसको आप इजीली ग्रो कर सकते हैं। मैंने हालांकि इसकी कटिंग के ऊपर एक प्रॉपर जो वीडियो है वो भी शेयर की थी। इसके इस तरह से जो भी छोटी से बड़ी कोई भी कटिंग रहती है आप उस कटिंग को सिंपली तोड़कर, ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ इस तरह से जैसे ये कटिंग है तो इसको आप बेस से किसी भी साइज़ की कटिंग को इस तरह से बेस से कट कर लीजिए, तोड़ लीजिए और इसी पॉट के अंदर आपको जहाँ पर भी जगह मिले बस इस तरह से जो है वो प्रेस कर दीजिए और केवल चार से पाँच दिन में आप नोटिस करेंगे इसके जो नए पौधे हैं वो रेडी होना स्टार्ट हो जाएंगे। दूसरा, जब इन पौधों के जो फ्लावर्स हैं वो कुछ इस तरह से स्पेंट हो जाते हैं, इन फ्लावर्स को आप तीन से चार दिन ड्राई होने दीजिए। इनके बेस के अंदर फ्लावर्स को रिमूव करने के बाद इनके जो सीड्स हैं वो ब्लैक कलर में बिल्कुल छोटे-छोटे आपको जो सीड्स हैं वो देखने को मिलते हैं। तो इन दोनों वीडियोस का लिंक, जिसके अंदर मैंने आपके साथ किस तरह से इसके सीड्स को कलेक्ट करना है और दूसरी वीडियो में किस तरह से इसकी हाइब्रिड वैरायटी की जो कटिंग्स हैं उनको ग्रो करना है, उन दोनों वीडियोस का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। गमले के साइज़ की बात करूं तो आप इन पौधों को किसी भी साइज़ के गमले में बिल्कुल छोटे से छोटे, बड़े से बड़े सभी तरह के गमलों के अंदर ईजिली ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि इन पौधों का जो ग्रोइंग सीज़न रहता है वो समर सीज़न रहता है। जब गर्मी की शुरुआत होती है कुछ मार्च अप्रैल के मौसम से ये पौधे जो है वो ग्रोथ करनी स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन जैसे जैसे सर्दी का मौसम आता है वैसे वैसे सर्दी ज़्यादा पड़ने लगती है तो इन पौधों की जो ग्रोथ है वो बिल्कुल ख़त्म सी हो जाती है। आपको ऐसा लगेगा जैसे ये पौधे अब बचेंगे नहीं या सर्वाइव नहीं करेंगे। लेकिन जैसे ही फिर से सर्दी के बाद गर्मी की शुरुआत होती है, फिर से ये पौधे अपनी नई ग्रोथ बेस में से करना स्टार्ट कर देते हैं। तो इन पौधों को आप कभी भी गिराइएगा मत ये सोचकर कि ये पौधे बचे नहीं, अब ये डेड हो चुकी हैं, ये पौधे फिर से अपनी जो नई ग्रोथ है दोबारा से गर्मी आते ही कर लेते हैं। बहुत से कमेंट्स आते हैं, क्या portulaca या purslane के जो ये पौधे रहते हैं इनको डायरेक्ट रेन में रख सकते हैं, क्योंकि ये सकुलेंट टाइप के पौधे रहते हैं, इनकी जो स्टेम्स हैं इनके अंदर जो पानी है वो स्टोर रहता है, तो क्या इनको डायरेक्ट बारिश में रखना सही रहता है? तो बिल्कुल अगर आप इन पौधों की जो मिट्टी है वो वेल ड्रेन्ड लीजिएगा तो आप इन पौधों को डायरेक्ट बारिश में प्लेस कीजिए। ये जो आप मेरा पौधा देख रहे हैं ये कुछ पाँच इंच के इस तरह से गमले में लगा हुआ प्लांट है। तो इस पौधे को बिल्कुल मैं फुल सनलाइट लोकेशन में पूरा अपना सेकंड फ्लोर पर और बिल्कुल जो सीधी बारिश का इसके ऊपर असर पड़ता है, सीधी बारिश में रखता हूँ। और बारिश के बाद का ये जो रिज़ल्ट आप देख रहे हैं, इस पौधे में बहुत सी नई कलियाँ और नई ग्रोथ निकल कर आई है। फूल देने के साथ साथ इन पौधों का जो एक एडिशनल बेनिफिट रहता है वो ये रहता है कि इन प्लांट्स को आप अपने किसी भी ऐसे गमले के बेस के अंदर, जो कि आपके पास दूसरे सेंसिटिव पौधे हों या बल्बस पौधे हों या फिर कह सकता हूँ कुछ इस तरह से एडेनियम के पौधे हों या फिर कोई भी सकुलेंट पौधे हों, उनके बेस में आप इन पौधों को ग्रो कर दीजिए। ये क्या रोल प्ले करेंगे, ये इसका जो भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर रहेगा, जो भी इन पौधों को रेन से खतरा रहेगा, बारिश से खतरा रहेगा, तो ये एक्स्ट्रा मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेंगे। इस तरह से बरसात से कुछ समय पहले आप इन पौधों की जो कटिंग्स हैं अपने ऐसे कुछ भी सेंसिटिव पौधों के बेस में ग्रो कर लीजिए। इससे आपको जो रिजल्ट है वो बहुत अच्छा मिलेगा। दोनों रोल प्ले करेगा, एक तो एक्स्ट्रा मॉइस्चर को ऑब्जर्व करेगा, दूसरा इस तरह से फ्लावरिंग भी करेगा। चलिए अब बात करते हैं कुछ fertilizer के बारे में। तो fertilizer आप इन पौधों को हालांकि ऑर्गेनिक और केमिकल दोनों तरह से फीड कर सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं प्रेफर करूंगा क्योंकि ये समर ग्रोइंग प्लांट्स रहते हैं और दूसरा बरसात के बाद ज़्यादा अच्छी ग्रोथ करते हैं। तो इन पौधों को आप ज़्यादा हैवी फ्लावरिंग के लिए जो फीड कीजिए वो कुछ केमिकल fertilizer रहेगा। केमिकल से इनकी इस तरह से जो फ्लावरिंग है वो बूस्ट होने लगेगी और जो फ्लावर का साइज़ है वो थोड़ा बड़ा आने लगेगा। केमिकल के तौर पर आपको इन पौधों को जो फीड करना है वो कुछ इस तरह से है। ये देखिए, ये सिंगल एक तो जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये रेड कलर के अंदर म्यूरेट ऑफ पोटाश है, इसका एक ग्राम, और दूसरा एन पी के उन्नीस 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 है, पिंक कलर के अंदर जो दिख रहा है आपको, ये एन पी के है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का रिच सोर्स। तो इन दोनों का सिंगल सिंगल ग्राम, एक एक ग्राम आपको एक लीटर पानी में जो है वो डिज़ोल्व कर लेना है। कुछ इस तरह से देखिए, इसको मैं इसके अंदर जो है वो मिक्स कर लूँगा। एक लीटर पानी में आप दोनों को डिज़ोल्व कर लीजिए। और इस तरह से देखिए प्लांट की जो लीव्स रहती हैं इसके ऊपर स्प्रे कीजिए। दूसरा, इसके अलावा आप चाहें तो डीएपी के कुछ दाने, जैसे ये मेरा कुछ पाँच इंच का गमला है तो इसके लिए कुछ पाँच से आठ दाने आप गमले के चारों तरफ बेस के अंदर जो है दानों को प्रेस कर दीजिए, दबा दीजिए। डीएपी को देने से ये जो पौधा है, अगर आपके पौधे की ग्रोथ स्लो है, उसकी शूट्स मल्टीपल नहीं निकलती या फ्लावरिंग बड्स डेवलप नहीं होती, तो ये पौधा सब कुछ डेवलप करने लगेगा। और इस तरह से पोटेशियम को देने से या एनपीके को देने से ये पौधा जो है वो ज़्यादा हैवी क्वांटिटी में जो फ्लावर्स है और बड़े साइज़ में जो फ्लावर्स है वो प्रोड्यूस करेगा।
ऑर्गेनिक में आप चाहे तो इस पौधे को बनाना पील का लिक्विड fertilizer जो रहता है वो फीड कीजिए, उससे भी जो ग्रोथ है और रिजल्ट है बहुत अच्छा मिलेगा। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो का एंड करते हैं। ये देखिए खूबसूरत से स्टार मोगरा के पौधे के साथ, इसके ऊपर मैंने जो कंप्लीट वीडियो है आपके साथ कल शेयर की थी, और इस वीडियो का भी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। देखिए बहुत सी जो एक साथ कलियां इसके ऊपर निकल कर आई हैं।